खबरगती न्यूज पे IPS अपर परिवहन आयूप प्रवर्तन मद्धिप्रदेश अर्विंद सकसेना जी के साथ रीमा यादो की देखिए खास मुलाकात इस वक हमारे साथ गुवालियर के अपर डिप्टी कमिशनर हमारे साथ है आये जानते हैं रोहन सकसेना जी से कि परिवहन विभाग में किस प्रकार से चेक पोस्ट जो है उन पर क्या शर्ते और क्या नियम लागू है जी बताएं सर कि क्या शर्ते और नियम लागू है देकि जो जयक बुस्तों की स्थाफना होती है वह अदीसूशनों को अंतरगत होती है और चेक बुस्त दो प्रकारी होती है, एक तो पहला स्थाई चेक बुस्त होती है और दूसरा राजस उद्गहन बढ़ाने को इस्टिपॉस्त से वहां जो स्थाई चेक पोस्त हैती है उनको अवाइड करके इस प्रकार से निकलते हैं ताकि उनको टैक्सेस नहीं चुकाना पड़े तो ऐसे पर्टिकुलर जो रूर्स रहते हैं उनको कवर्ड करने के लिए अस्थाई चेक पोस्ती बनाई जाती है और इस जाती हम सहती है एडिशूची रहती है और शेशन के अदेश से इसकी स्थाफना के जाती है कुछ पर्टिकुलर नौम्स है जो भारे मालवार ट्रॉक्स हैं यस की अतरिक्त्र मतलब जो कुछ पर्टिकुलर ऐसी बसेस हैं जो पुरी नेशनल परमिट स्प्राप्त हैं तो उसमें हमको जो इस प्रकार के माबदन सुनिशिक करने पड़ते हैं जिसे ओवर्लोडिंग ना हो, एक्सिजेंट्स ना हो और जो प्रावधान है जो हमारे मोटर विकल एक्त में हैं इसके अलावाज जो एंपी मोटर विकल रूल से उसमें टैक्सेसिन एक्त में इनका भी बारंग करनाना हमारा प्रमु करता बहुता है, इसके लिए चेक पोस्टों की जो है स्ताबनाई की जाते हैं जैसे कि चेक पॉस्ट पर अभी आपने बताया कि कुछ नियम लागू किये गए हैं तो मैंगी जाना चाहूँगी जो वाहन जाते हैं तो उस पर कितने शुर्क का चालान कटता है देखिए आपने भी सेंटर्ल मोटर्वीकल एट का अध्यान किया हुए टेक्सेशन एट का औ आपको शास्थी आपके ऐखिया सकती है या कितना आपके ऑपर पर पैनेटी लगेगी तो इसके महभलन प्रिथख प्रिथख हैं यह वाहन के आकार और जो वाहनों में पाई जाने वाली तक्नीटित रुटी एती है या उसके दस्तावेजों मे या बौडी में उसके आधा तो ये राशी जो है 500 रुपे से लेकर 20,000 तक हो सकती है जैसा कि खबरगती की टीव ने पूरा सर्वे करक किया उसमें ये पाया गया कि अवेद्वसुली भी की जा रही है कि खाली वहन अगर जाता है तो उस पर 15 सो का चालान काटा जाता है इस पर आप क्या खेना चालिए द जो है दूसरी प्रकार की जो इसंगतिया रहती है जैसे आपको हैडलाइट धंग से मैंटीन करना है जो आपकी वहान है उसकी जो बॉड़ी का जो स्ट्रक्चर है वो डिस्टॉर्टेट फॉर्म में जाहना चाहिए जो बैक लाइट से और जो फ्रेंट लाइट से इनका ज दैक जो अपने जो बॉलाइट जो रहते हैं तो यह जो बना की जाँ रहते हैं त्य। कि धाराओं को इंपोस करके पेनल्ट्य उनसे बसूली गई है वह अकसे इस प्रकार के आगोप लगाते हैं कि सर हमारी गाड़ी जा देती और हमसे जो है जैसा कि अभी आपने कहा कि वाहनों की जो गंडीशन में कुछ प्रॉब्लम के कारण ली जाती है वसूली लेकिन खबर अगर एक्सेप्शनल केस और यदि किसी प्रकारवाही कब तक हो जाए तक तक हो जाए तक तक हो जाए तक यदि जो पर्टिक्वर एविदेंस प्रड्यूस किया जाता है और इसके अतरिक्त किसी व्यक्ति के द्वारा उसको रेलेवेंट धंग से प्रिस्तुत किराता है तो निश्यत रूप से उसका प्रेक्शन होगा और यदि सामने वाले को सुनवाई का उसर देने के पात उसकी तुटि पर लक्षित हुई तो निश जिक्ति पर देने के पात बीदी समफ कारें शिर्सी पेने उसका जैसकि कही चेक पोस्ट पर इंट्री के नाम से वसुली की जा रही है तो इंट्री का क्या मतलब है सर बताई है दखें एंड्री जो शब्द है जैसा कि मैंने बहुत किलियर जया है कही परिवाशित नहीं है ना किसी नियम में परिवाशिक है या ना किसी एक्ट में और इस शर्द को जो है बहुत बार उच्छाइब किया जाता है और बहुत बार लोग इसके विशे में पूछते हैं तो मेरा इसमें इस पस्त यह कहना रहता है कि यदि इस प्रकारी किसी फिकायत आपको है तो आजकल बहुत से संसादन अविलेबिल हैं और डी मोबाई फोन्स हैं इसके लाब वीडियो कॉल्स करके आप सुचित तर सकते हैं उसके माध्यम से आवश्य हमको अवगत कराएं या आपको ऐसा लग रहा है कि किसी प्रिकार से भी आप तूटी पूल धंसे हैं अब गाड़ी का संचालन नहीं कर रहे हैं या गाड़ी कहीं अब लोड़ेड नहीं है बाती सभी प्रामेटर से हैं वीकल के परफेक्ट हैं तो निश्य लूप से बहुत से कई बार अवसार ऐसे आया जब ऐसे डिवेटेवली सित्निया बनी जब वहां उपस्तित अधिकारी कार्मशारी या जो गाड़ी का चालक या गाड़ी का जो अभाहन मालिक है वो मेंड़ने लेए पारा तो हम लोगों ने तोड़े पैसले लिये और बताया हैंने कि ये गाड़ी की स्तिती सही प्रलक्षित हो रही है तो अभी इसको अपने को संधे के लाग देना चाहिए और किसी प्रकार की पेनल्टी इस पर इंपोस्ट ना करके उसको रिवीज भी कराए गया अभी ट्रक का चालक है और ट्रक की वारा मैं देखे पूनर्स की साथ में चाते हैं उनको ऐसे मौकी रिए आते हैं तो उनको तुरंत हमें आवकर कराना चाहिए और निश्यदूर से हम उसका एक्दाशन करें के उनकी शिकायक का उस पे हम जो है प्रॉपर एक्शन इंशोर सक्सेना है अर्विन सक्सेना जी ने कहा कि किसी भी प्रकार से चेक पोस्ट पर अवेद तरीके से अगर वसूली की जा रही है तो उस पर जल्द ही कारवाही करेंगे मामला इनके संग्यार में देने के बाद इस पर जल्द ही कारवाही होगी केमरा परसन आनन सोनी के साथ मै मेरी मैं आदो खबरगती न्यूस को सब्सक्राइब कीजिए यू आज़ो फॉलो अन फेस्बुक यू आज़ो फॉलो अन ट्विटर यू आज़ो फॉलो अन इंस्ट्रिग्राम